हेलो फ्रेंड्स, आज हमें देखना है NIOS Class-12 का ACCOUNTANCY लेखांकन का Question Paper, principle and practice of financial account accounting, जिसका कोड है 320। तो इस Question Paper में सबसे पहले लिखा हुआ आएगा this Question Paper consist of 32 questions. तो इस Question Paper में 32 क्वेश्चन आएंगे जो दो सेक्शन में डिवाइड होंगे, section A and section B. Section A जो है वो 22 क्वेश्चंस होंगे उसमें, और सेक्शन बी में 5 क्वेश्चंस होंगे और 16 पेजेस होंगे, प्रिंटेड पेजेस कह सकते हो आप, जिसमें प्रिंट होंगे। बाकी ब्लैंक पेज को काउंट नहीं कर रहे हैं जिसमें कुछ लिखा ही ना हो, लिखे हुए जो है 16 पेजेस होंगे। और यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना रोल नंबर लिखना होगा, इस Question Paper का कोड और सेट ए ये होगा, ठीक है। तो यहाँ पर day and date of examination लिखोगे आप, और यहाँ पर सिग्नेचर होने, सिग्नेचर होने हैं इनविजिलेटर के। चलो उसके बाद जनरल इंस्ट्रक्शन देखते हैं। इसमें लिखा हुआ है कैंडिडेट को अपना रोल नंबर लिखना होगा Question Paper में सबसे पहले, जो कि हमने देख लिया। सेकंड में कह रहे हैं कि कोई भी, अ, मतलब Question Paper में आप एक बार, अ, वेरीफाई कर लो इसे कि टोटल नंबर ऑफ पेजेस और टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस है ना, अगर हैं तो ठीक है, नहीं तो इनविजिलेटर से कॉन्टेक्ट करो। थर्ड में कह रहे हैं कि कोई भी आइडेंटिफिकेशन मार्क और अपना रोल नंबर आंसर बुक में कहीं भी नहीं लिखोगे, अगर ऐसा करते हो तो डिसक्वालीफाई हो जाओगे। फोर्थ में कह रहे हैं कि अपना जो Question Paper आपका है उसका जो कोड है Question Paper का और सेट, वही आंसर बुक में लिखोगे और कुछ भी नहीं लिखोगे। फिफ्थ के ए और दो बी पार्ट है। ए पार्ट में कह रहे हैं Question Paper जो इंग्लिश हिंदी में, अगर आप चाहते हो अदर लैंग्वेजेस में देना तो दे सकते हो, तो ये अदर लैंग्वेजेस है, ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी। अगर कोई एरर या मिस्टेक्स होता है या अंडरस्टैंडिंग में, है ना, तो ये आप देखोगे, आपकी गलती मानी जाएगी। उसके बाद यहाँ पर वही चीज़ हिंदी में लिखा हुआ है इन्होंने। अब हम देखते हैं Question Paper. तो आपका ये ACCOUNTANCY का Question Paper आएगा, ठीक है। अब इस Question Paper की डिजाइनिंग अगर हम देख लें तो जैसा कि हमने देखा कि सेक्शन दो होंगे, सेक्शन ए और सेक्शन बी। जैसा कि देख लो आप यहाँ पर नोट में भी लिखा है कि दो सेक्शन होंगे, से-, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन बी के दो पार्ट होंगे, है ना, दो ऑप्शन होंगे, कोई एक ऑप्शन आप करोगे। उसके बाद थर्ड में कहने कि 1 से लेकर 9 तक 4 अल्टरनेटिव होंगे, मतलब एम सी क्यूज होंगे। तो 9, अ, क्वेश्चन आएंगे 1 मार्क्स वाले, 9 मार्क्स हो गए टोटल। 3 क्वेश्चन आएंगे आपके 3 मार्क्स वाले, 9 ये भी हो गए, ठीक है। उसके बाद 6 क्वेश्चन आएंगे 5 मार्क्स के, तो ये हो गया आपका 30। उसके बाद 6 क्वेश्चन, अ, आपका आएगा 2 मार्क्स, 12 हो गया, और 2 क्वेश्चन आएंगे आपके 10 मार्क्स के, ठीक है। तो ये हो गया 20। तो टोटल ऐड करके कितने हो रहे हैं, 80 हो रहे हैं, ठीक है। ये सेक्शन ए का पार्ट है, सेक्शन ए का पार्ट है। अब सेक्शन बी में दो ऑप्शन होंगे। अब जैसा कि आप देखते हो 3 घंटे का पेपर है, 3 आवर्स का, और 100 मार्क्स, तो बचे क्या 20 मार्क्स बचे ना, तो वो आएंगे आपके बी ऑप्शन पे, ठीक है। तो बी ऑप्शन में, बी पार्ट में अगर हम बात करें, बी सेक्शन में बात करें तो दो ऑप्शन होंगे, option number one and option number two. कोई एक ऑप्शन चूज करोगे आप, चाहे ऑप्शन वन या ऑप्शन टू, जिसकी आपने पढ़ाई की उसके करेंगे। तो हम देखते हैं सेक्शन ए के पहले क्वेश्चंस, ठीक है। तो सेक्शन ए में देख लो आप, यहाँ पर एम सी क्यूज़ आने हैं, कितने आने हैं, नाइन आने हैं, ठीक है। तो आप यहाँ से देख सकते हो वीडियो को। बाकी इसकी जो पीडीएफ है वो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो नाइन एम सी क्यूज़ हो गए। अब हम देखते हैं थ्री मार्क्स वाले। थ्री मार्क्स से कितने क्वेश्चन आएंगे, थ्री। जैसे कि मीनिंग बताने हैं आपको, सब्सक्रिप्शन, हॉनरेरियम और स्पेसिफिक डोनेशन की मतलब है ना, इसकी मीनिंग बता दोगे तो एक एक नंबर तीन नंबर की होगी। उसकी तरह इलेवेंथ क्वेश्चन भी आपका प्रॉफिट लॉस अप्रोप्रिएशन वाला आ गया थ्री मार्क्स के, ठीक है। उसकी तरह ट्वेल्थ, ये तीन नंबर के तीन क्वेश्चन कंप्लीट। उसके बाद पाँच क्वेश्चन, सॉरी छः क्वेश्चन आएंगे पाँच नंबर वाले, है ना। ये देखा तो पांच यूजेस बताने सिंगल एंट्री सिस्टम के, ये हो गया। उसके बाद फोर्टीन्थ हो गया आपका, ठीक है, फिफ्टींथ, सिक्सटीन्थ, सेवनटीन्थ, एटीन्थ, ठीक है, ये कंप्लीट हो गया। उसके बाद आप सिक्स क्वेश्चन, सिक्स मार्क्स वाले क्वेश्चन आएंगे, कितने दो आते हैं, ठीक है। तो ये देख लो आप, ये नाइनटीन्थ हो गया आपका और ये आपका ट्वेंटियथ क्वेश्चन हो गया। आगे चलते हैं हम, अब दो क्वेश्चन आएंगे दस मार्क वाले, तो ट्वेंटी फर्स्ट का ये क्वेश्चन आपका, आप इसकी पीडीएफ में जाके देख लोगे तो आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक है, वहाँ से आप इसी पीडीएफ को डाउनलोड कर लो। इसके ए बी है ना पार्ट्स यहाँ पर देख लो। इसके बाद ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन भी टेन मार्क्स का है, ठीक है। तो ये देख सकते हो, पहले इंग्लिश था अब हिंदी हो गया, ठीक है। तो देख सकते हो आप यहाँ से, ठीक है। अब हम देखते हैं सेक्शन बी। ऑप्शन वन जो है analysis of account financial statement का आएगा। पहला एक क्वेश्चन आ गया एक नंबर का, फिर तीन नंबर, फिर पाँच नंबर, ठीक है। और उसके बाद एक और पाँच नंबर क्वेश्चन आएगा, न्यूमेरिकल बेस्ड है ये सारा, देख सकते हो आप यहाँ से, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है जैसा कि हमने पहले देखा था। उसके बाद एक क्वेश्चन आपका है वो आएगा छः नंबर का, तो ट्वेंटी सेवन देख लो, सिक्स मार्क्स के न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है ये आपका। अब ऑप्शन टू में भी सेम ऐसे एक नंबर का एक क्वेश्चन, एक नंबर मतलब एक क्वेश्चन तीन नंबर का और एक दो, दो क्वेश्चन पाँच नंबर और एक क्वेश्चन आपका छः नंबर का, ठीक है। और ये जो सेकंड ऑप्शन था वो था application of computers in financial accounting, ठीक है। तो ये एम एस एक्सेल का पार्ट था, आपने पढ़ा होगा पहले, है ना, ग्राफ से रिलेटेड, एम एस एक्सेल से जितने भी रिलेटेड क्वेश्चन थे वो ये सारे थे, ठीक है। तो इस तरह से Question Paper की डिज़ाइनिंग होती है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट Question Paper में।